हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है और आज हम रक्षाबंधन स्पेशल बहुत ही अलग और यूनिक रेसिपी बनाएँगे। इसके लिए यहाँ मैंने लिया है chocolate फ्लेवर का oreo biscuit. आप आप वनीला, स्ट्रॉबेरी कोई भी बिस्किट ले सकते हैं। और ये देखिए, यहाँ मैंने पैकेट को काट लिया है और दस रुपए के पैकेट में पाँच oreo biscuit निकला है। और अब हम बिस्किट को इस तरीके से बीच में खोल लेंगे और इसका क्रीम को अलग कर लेंगे और बिस्किट को अलग रखेंगे। सेम तरीके से हम बिस्किट के सारे क्रीम निकाल लेंगे। इस रेसिपी को आप अगर रक्षाबंधन में बनाएँगे तो आपके भाई हो या आपके बच्चे हो, सभी को बहुत पसंद आएगा। ये रेसिपी बहुत ही अलग और यूनिक है और बिना झंझट के ये मिनटों में बनके तैयार हो जाती है। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने क्रीम और बिस्किट को अलग कर लिया है और अब हम बिस्किट को इस तरीके से तोड़कर छोटे वाले मिक्सर ग्राइंडर के जार में इस तरीके से तोड़ के डालेंगे, जिससे इससे ग्राइंड करते समय ये इजीली बहुत ही इसका बारीक और फाइन पाउडर बनके तैयार हो जाएगा। और अब हम जार का ढक्कन लगाएँगे और ये देखिए यहाँ मैंने इसे एक से दो सेकंड के लिए ग्राइंड कर लिया और इसका बहुत ही अच्छा बारीक पाउडर बनके तैयार हो गया है। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने इसको बिल्कुल महीन पीस लिया है और अब हम इसे साइड में रखेंगे और इस तरीके से अब जो प्लेट में क्रीम बचा है उसको हम अलग से इस तरीके से हाथों से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसके थोड़े-थोड़े पोर्शन लेकर के इस तरीके से हाथ पे राउंड करके इसके छोटे-छोटे बॉल बना लेंगे। सेम तरीके से हम सारे बॉल्स को तैयार कर लेंगे। आपके जितने क्रीम हो उतना ही बॉल हमें बनाना है। और अगर आपको chocolate फ्लेवर का क्रीम ज़्यादा पसंद है तो आप और भी बिस्किट के पैकेट से क्रीम ले सकते हैं और क्रीम और बिस्किट को अलग करके इस तरीके से छोटे-छोटे बॉल बना लेंगे। और ये देखिए इतने सी क्रीम में यहाँ मैंने पाँच या फाइव बॉल बना के तैयार कर ली हूँ। और अब हम पिसे हुए बिस्किट को इस तरीके से ग्राइंडिंग जार में से एक बाउल या कटोरी में निकाल लेंगे। और अब हम बिस्किट के पाउडर में एक से दो चम्मच दूध डालेंगे। और ये देखिए यहाँ मैंने दो चम्मच इसमें दूध डाल करके इसे हम चम्मच से अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। अगर आपका पाउडर ज़्यादा है तो आप थोड़ा-थोड़ा ही दूध डाल करके इसे पहले मिला लें। और अगर आपका पाउडर अच्छे से नहीं मिल रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा दूध ऐड करके और अच्छे से मिक्स कर लें। यहाँ मैंने सिर्फ दो चम्मच दूध में अच्छे से बिस्किट के पाउडर को मिक्स कर लिया है और ये अच्छे से मिक्स हो गया है और इसका बिल्कुल परफेक्ट डो बनके तैयार हो गया है। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे ये और ज़्यादा स्मूथ और चिकना हो जाएगा। और जब हम इसके भी छोटे-छोटे बॉल बनाएंगे तो वो इजीली बनेगा। और आप देख सकते हैं दूध के साथ गूंदने से इसमें बहुत ही बढ़िया शाइन आ गया है। और ये देखिए बिस्किट का डो हमारा बहुत ही बढ़िया बनके तैयार हो गया है। और अब हम इसके भी छोटे-छोटे पोर्शन तोड़ लेंगे और छोटे-छोटे पोर्शन को हम इस तरीके से राउंड करेंगे और इसे भी इस तरीके से गोल या मिनी लड्डू के शेप में बना करके तैयार कर लेंगे। और ये देखिए सेम तरीके से यहाँ मैं दूसरा लड्डू भी बना करके आपको दिखा रही हूँ। इसी तरीके से हम सारे लड्डू बना के तैयार कर लेंगे। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने बिस्किट और क्रीम से अलग-अलग लड्डू बना के तैयार किया है। और अब हम एक इस तरीके का डेयरी मिल्क chocolate लेंगे। ये फोर्टी रुपीज़ वाला chocolate है, ये इजीली सभी जगह मिलता है। और अब हम एक बर्तन में पानी गर्म होने के लिए रखेंगे और आप देख सकते हैं पानी हमारा अच्छे से गर्म हो गया। और अब हम इसमें डेयरी मिल्क का पैकेट डालेंगे। पैकेट डालकर हम इसे एक मिनट के लिए गर्म पानी में ही रहने देंगे, जिससे डेयरी मिल्क अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। और हम एक बार इस तरीके से हिला लेंगे बर्तन को। और अब हम एक प्लेट लेंगे और इसके ऊपर एक इस तरीके का एल्युमिनियम रैप रखेंगे। आप इसकी जगह चाहे तो प्लास्टिक की भी रैप इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब हम एल्युमिनियम रैप के ऊपर इस तरीके से बिस्किट और क्रीम के बनाए हुए छोटे-छोटे लड्डू को सजा करके अरेंज करेंगे। और इसे बिल्कुल मार्केट जैसा बनाने के लिए यहाँ मैंने तीन-तीन लड्डू को अच्छे से लेयर में यहाँ मैंने रेक्टेंगल शेप में अच्छे से सजा लिया है। इस तरीके से अगर आप इस रेसिपी को घर पे बनाएंगे तो आपके घर पे बच्चे हो या बड़े, किसी को पता ही नहीं चलेगा कि आपने इस तरीके से इतनी महंगी chocolate घर पे बनाया है। और ये खाने में बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस होता है। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने सारे लड्डू को अरेंज कर लिया है और यहाँ मेरे पास तीन से चार लड्डू और बचे हैं। तो यहाँ मैं उसे बीच बीच में जहाँ गैप है वहाँ मैं इस लड्डू को डाल दूँगी, जिससे ये काफ़ी अच्छा सा सेफ फील हो जाएगा। और रेसिपी जब हमारा बनके तैयार होगा तो बहुत ही बढ़िया, टेस्टी और यूनिक बनेगा। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने लड्डू के छोटे-छोटे बॉल्स बना के इसे अच्छे से अरेंज कर लिया है। एक मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं डेयरी मिल्क भी हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है। हम इसे इस तरीके से 10 से 15 सेकंड के लिए प्रेस कर लेंगे, जिससे सारे लम्ब्स ख़त्म हो जाएंगे chocolate में। और अब हम chocolate को कैंची या सीजर से इस तरीके से इसके कोने को कट कर लेंगे। और अब हम बॉल्स के ऊपर मेल्टेड chocolate डालेंगे।
मेल्टेड chocolate डालते हुए हम बॉल्स को अच्छे से कवर कर देंगे और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने इसे अच्छे से बॉल्स के ऊपर हमें एक तरफ से डालते हुए सारे बॉल्स को मेल्टेड chocolate से अच्छे से कवर कर देंगे। और अगर आपके घर पे बच्चे हैं तो आप इस रेसिपी को इस Raksha Bandhan ज़रूर ट्राई करें। ये इजीली मिनटों में बन के तैयार हो जाता है और बच्चे तो आपके बहुत खुश हो जाएंगे। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने chocolate से अच्छे से बॉल्स को कवर कर दिया है। और अब हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए फ्रिज में ठंडा होने के लिए रखेंगे, जिससे ये अच्छे से सेट हो जाएगा। और ये लीजिए 15 मिनट हो गए हैं, chocolate हमारा अच्छे से सेट हो गया है। और आप देख सकते हैं सिर्फ फिफ्टी रुपीज़ में हमारा घर पे ही सौ रुपये वाला डेयरी मिल्क सिल्क बबली बन के घर पर ही तैयार हो गया है। तो इस तरीके से आप इस Raksha Bandhan घर पे बनाएंगे तो सभी को बहुत ही अच्छा लगेगा। और इस रेसिपी को आप घर पे ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अब मैं आपको इसे पास से दिखाती हूँ कि chocolate हमारा कितना बढ़िया और बाज़ार जैसा ईज़िली घर पे मिनटों में ही बनके तैयार हो गया है। और अगर आपको मेरी वीडियो और रेसिपी अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें।